नमस्कार दोस्तों मैं वो आपका दोस्त मोनो जोर आप देख रहे हैं माई पोटोग्राफी चानल क्या दोस्तों को भी आपने Adobe Photoshop CS3 में Camera Raw फिल्टर चलाया है अगर नहीं चलाया है या फिर आप जानते नहीं तो यह वीडियो आपके लिए है तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों यहां पर मैंने Adobe Photoshop CS3 open करके रखा है कोई भी फाइल हमें Camera Raw में अगर open करनी है तो जो नए वर्जन है Photoshop के तो उसमें filter के अंदर आपको Camera Raw का filter का option मिल जाएगा लेकिन Adobe Photoshop CS3 में अइसा नहीं होता वो इमेज आपको open करने के लिए आपको पहले फाइल में जाना होगा फाइल में open as इसका shortcut button है अल्ट shift ctrl o open as आप जब करेंगे तब आपको कोई भी एक इमेज यह इमेज मैंने ले ली इमेज लेने के बाद open as यहाँ पे आपको फाइल के टाइप दिये है open as camera raw यह plugin आपको मतलब यह फाइल टाब आपको यहाँ पे चूज करना है और वो image को क्लिक करके आपको यहाँ से open करना है जैसे आप करेंगे तो आपका Adobe Photoshop CS3 में camera raw ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप मन चाहे changes कर सकते हैं जैसे कि अभी यह मैंने पी कर लिया white balance का कि अब यहाँ पर आटो यहाँ पर default यहाँ पर एग एज शॉट आटो कस्टम इस तरह के आपको प्रिसिट मिल जाएंगे यहाँ पर आप एक्सपोजर कम ज़्यादा कर सकते हैं इमेज का कि यहाँ में जीरो रखता हूँ कि यहाँ पर रिकावरी यहाँ पर थोड़ा कॉंट्रेस या फिर थोड़ा डीटेल बढ़ने लगता है फिल लाइट लाइट फिल करनी है यहाँ पर ब्लैक नेस ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हैं कॉंट्रेस यहाँ पर आप वाइब्रेंस ऐड कर सकते हैं कम कर सकते हैं सैचुरेशन बढ़ा सकते हैं कम ज़्यादा कर सकते हैं यहां पर भोण रख़ूनगा है यहां पर टोन कर मेन इस इंजटल करके रख़े हैं आपको जो चाहिए आप यहां से क्लिक करके आपका मन चाहँ पिरिष्यत्र ऑप सेथ कर सकते हैं कि मुँए आपका का मुद्र होने के बाद आप यह से ऊपन उपजेट करेंगे तो यह इमेज आपका स्मार्ट अबिट की तरह यहां पर open हो जाएगा और manually आप जो भी काम करेंगे आप यहाँ पर कर सकते हैं बस यही ता आज का वीडियो तो दोस्तों कैसा लगा आज का यह वीडियो अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करो धन्यवाद